देखिए, मैं दो तीन बातें स्पष्ट करना चाहूँगा। कुछ लोगों ने मीडिया में ज़्यादा पैनिक फैला दिया है, उसकी आवश्यकता नहीं है। स्थिति ये है कि कल एक बार का वन टाइम हादसा था ये, जो ग्लेशियर टूटा, उसके साथ पूरा पहाड़ टूटा, बोल्डर्स आए, मलबा आया और वो उसने जो रैनी प्रोजेक्ट था, रैनी पावर प्रोजेक्ट, उसको पूरा बहा दिया और डाउन स्ट्रीम 5 किलोमीटर आगे तपोवन था, उस पर बड़ा इम्पैक्ट किया। पूरा तो नहीं टूटा, पूरा नहीं बहा। तो ये दो जगह इसका मेजर डैमेज हुआ है। जो होना था वो कल हो चुका, उसमें आज कुछ नहीं हो रहा है, पहली बात। और इसको जो है पहले प्रोजेक्ट से 32 लोग मिसिंग हैं, दूसरे प्रोजेक्ट से 121 लोग मिसिंग हैं। ये अभी तक हमारे पास फिगर्स आई हैं। इनमें से 10 डेड बॉडी रिकवर हो गई हैं, 3 डेड बॉडी तपोवन से और 7 डेड बॉडी कर्णप्रयाग तक के रास्ते में। हमारी टीमें लगी हुई हैं खोजने में, आगे अगर कोई इस तरह की बॉडीज मिलती हैं तो। तपोवन प्रोजेक्ट पे 2 टनल्स थी, छोटी टनल से कल 12 लोगों को बचाया गया है और वो पूरी तरह सुरक्षित है, उनको कोई बड़ी इंजरी नहीं है। जो बड़ी टनल है उसको खोलने का प्रयास किया जा रहा है और वो बहुत लंबी टनल है, उसमें 150 मीटर तक हमारे लोग कल SDRF के लोग, इनके कमांडेंट भी हमारे साथ गए थे, वो जो है <clears throat> और आर्मी के लोग वो 150 मीटर तक गए क्रॉल करके, उसके आगे जाना असंभव था। और वो इतनी बड़ी टनल है तो उसका पूरा मलबा बाहर निकाला जा रहा है, वो मशीनों के साथ निकाला जा रहा है। उसमें भी आर्मी की टीमें लगी हुई हैं और उसको मुझे उम्मीद है कि वो शाम तक वो खुल जाएगा। तो जो मैं दो तीन बातें स्पष्ट करना चाहूँगा, यहाँ हेली रेस्क्यू के लिए भी कुछ नहीं है। दूसरा, ऊपर के पुल टूट गए तो ऊपर मलारी तक कुल 13 गांव हैं, तो वहाँ पे जो जिला प्रशासन है उसकी मदद से कोई अगर उनको हेल्प की ज़रूरत होगी, उनको कोई रेस्क्यू की ज़रूरत नहीं है, कोई हेल्प की ज़रूरत होगी तो वो उन तक पहुँचाई जा रही है। तीसरा, जो ये जो मिसिंग पर्सन हैं इनका मिलान किया जा रहा है, जो डेड बॉडीज खोजने हैं उनको खुजवाने में हमारी टीमें लगी हुई हैं। चौथा, इस टनल को खोलने का प्रयास किया जा रहा है। इसमें भी मेरी जो सोच है कि अगर पहला झटका जो लोग अगर वो झेल गए होंगे जो थे अंदर, तो वो अगर दब गए तो दब गए, जो बचे होंगे तो अभी भी बचे होंगे, ठीक है, क्योंकि टनल लंबी है, 2.5 किलोमीटर लंबी टनल है, ऊपर नीचे की।
अपील करोगे?
जनता से मैं यही अपील करूंगा कि वो किसी तरह के पैनिक में ना आए और प्रशासन को, पुलिस को, आर्मी की हमारी सब टीमों को जो लगी हैं, SDRF, NDRF, ITBP, उनको अपना काम करने दें।
सर, रेस्क्यू में किस तरह की दिक्कतें आ रही हैं?
रेस्क्यू में अभी कोई बड़ी दिक्कत नहीं है। एक ही बात मैंने कहा कि एक रेस्क्यू एक ही जगह पे बचा है जो बड़ी टनल है, उसको खोलने में मलबा बहुत ज़्यादा है, पूरा का पूरा भरा हुआ है, तो उसको खोलने में टाइम तो लगेगा, यही दिक्कत है।